नमस्कार लोकोष्ट एडवास फिसफार्मी चैनल बे आपको स्वागत है मैं विकास एक एक सपाजी हूँ साती साथ फिसफार्म भी हूँ मेरा खुद के बीशेकर का फॉंड है जहाँ आपने में कोमर्स फार्मिंग करता हूँ और मैं में में लिए आमसी का गलजर करता है आज मैं में में डिसकसन करने वाला हूँ जो मेंनेजमेंट के हमें ने बात किया था आइक हार्विस्टिंग में हमें कितना तक मिल सकता है। उसके बर हम डिसकसन करने वाला है। दिखिए मेंली हम लोग जो ग्रॉआउट पॉंड का जो कल्चर करते हैं वह मेली two type में कल्चर होता है शॉटाइब के एक लोंग डिवरेशन के कल्चर होता है जो वास्ष और संगि मतलब चार पात छे महथा यह है एक साल के लिए करते हैं तो दोनों का स्टॉक इंटेंसिटी अलग होगा दोनों का खर्चा अलग होगा तो उनका रिटान भी आलग होगा पहले आता हूं सौट डूरेशन में हम जो जो लोग कमर्सेल फार्मिंग में ली करते हैं उन लोग को सौट डूरेशन में लगवक ज्यादा तर आदमी करते है कोई कोई साल में तीन क्रॉप भी लेता है कोई द्रोग दो बार भी हार्वेस्टिंग करवाता है वो डीपन करता है उस बजार के उपर जहां पर उस सेल आउट करता है मैंने मेली बात होता है जो आप वहां पर उसी कल्चार को करेंगे उसी साइज साइज करेंगे मचले को ब जरी आ मचली का फीस का सबसे ज़्यादा डिमांड है आपको वी फीस करना पड़ेगा इसे से आप ज्यादा प्रॉफिट कमा पाँगे क्योंकि ऐसा नहीं कोई ज्यादा प्रोफिटेवल हो सकता या उसके रेड ज्यादा होगे लिकिन आप ज्यादा महानुमा कर दोगे वो यह पाएगा फिर आपको प्रावलेम आप लॉस में लेना पड़ेगा इसलिए सबसे बहतरीन चीज जई है जिस चीज़ का बजा सबसे बेश्ट है हमें उस चीज़ गए खेती करना चाहिए जिससे हमारा सबसे बेश्ट तो हमारा तलाब से मचली सेल आउट हो जाए और में म अगर इसका बाजार खुझ के तलाब से कर पाऊंगे आसा करता हो इससे आपको लोग अच्छा प्रॉफिट भी मिलेगा और बाजार जाने का जो जंजट है यह केरिंग कोस्ट होगा उससे भी बच सकतो अभी आता हो सौट डियूरेशन में मजली का स्टॉकिंग डेंसरी क लगबग हम लोग देते 100-20000 ग्राम साइज गां 100-20000 ग्राम का साइज गां देते हैं यह बीस से तीस ग्राम सभी से थीज पार्ट डेसी मेल मादब एक एक अकड में 2000-3000 घ्रतग सीड देते हैं तब यह एक mixture ली एक बैक सिसाब करना पड़त है मैं तो ऐसे नार्मीलि बोल बाट एक्चुली बैख हिसाब कैसा है हमें पहले इसाएं करना पड़ेगा पार डेसिमेल में यह पार एकड में हमें मैक्सिमाम कितना प्रोडक्शन ले सकते प्रोडाक्शन तो तरी आपने को आपके प्रैक्टिस के उपर है आप कितना कर पागो लेकिन आइसा भी नहीं है जहाँ पर पचास कुंडेल या तीस कुंडेल आना चाहिए हुआ पर आप 200 कुंडेल ले लोग ऐसा भी नहीं हो पाएगा तो एक मार्जीन है जहाँ तक आप इसली मलब उससे क्या होता मजली का ग्रोथ में ज्यादा प्रोब्लेम नहीं होता अच्छा ग्रोथ मील जाता है ने तो अगर ज्यादा डेंसेटी भी इस्तिमाल कर ले तो क्या होता है मजली का प्रोपार ग्रोथ नहीं हो पाता और काफी सारे प्रोब्लेम अलब प्रोब् पड़ेगा आपको बिलुकुल के तलाब क्लियर होना पड़ेगा उसके अभी सब्सक्राइब क्या होता है या छोड़िए मैं आप मैं जो बात करने वालों पाट हमें कितना प्रोड़क्स ले सकते हैं अगर आपके तलाब में तो आप 50 तक पार एकड जा सकते हो अगर अगर बड़ा तलाब है तो नैसरल एरियसन में होता है उसमें भी आप चलिस कुनिटेल तक जा सकती हो लेकिन तभी आप जा पाओगे जब पॉपर पॉंट मैनेजमेंट और फीड मैनेजमेंट जो मांधली मांधली जो मैंटेनस इनको आप क्लियार करोगे तभी आप कर पाओगे आप लोग को और एक मेंली बड़ी बात बताता हूं जो सौट टाइम डिरोसन में होता है वह एक्चुली यह फीड बेसिस होता है उनमें नैसरेली सापोर्ट तो मिलता है लेकिन उधने ज्यादा प्रभाव साली नहीं होता क्यूंकि हम हाई डेंसेटी में छोड़ते हैं बड़ा फीच चोड़ते ह उनको बड़ा करना इसलिए हमें ज्यादा फैट को देना पड़ता है जड़ी बड़ा भी होता है नलगिऊbelsान में क्या रहा होता है हम थ्युदा कंप च्रवीड देते हैं मतलब हमें Richland के लिए टो से थी पारशन फीड देते रिकॉटस रिट देना बाद में का हरव मैंना फर्मिंग करता है उनके कोस्टिंग जाता आता है कि एक सो से दो सग्राम होगा तो चार पाच महिने में आपका अराम से एक किलो हो जाएगा फिर आप बाजार में सेल कर सकते हो कि अभी आता है लंग ड्यूरेश्ट में हम लोंग किदना देते लांग ड्यूरेश्ट में हम लोग 15 से 25 15 20 बेस्त वीष्ट बीस अगर पट्टिसिम्रा मचली दे लंग ड्यूरेस्ट लॉइंत दस महिनी के लिए तो अच्छा आपको प्रोफिट मिल सकता है वह भी उसका साइज भी होगा लगबक सौ ग्राम एवाउं या सौ ग्राम से थोड़ा छोटा होने से भी चलेगा वह सीड अगर हम स्टॉक करें तो हमें अच्छा बेनिफिट मिल सकता है अभी इनके फीड क्या देना है हमें इनमें फीड हम लोग पढ़ेगा मचली के भोजन कैसे भी करके उनका भोजन चाहिए एक्चुली होता क्या है मचली का डेली का उनके बजन के हिसाब से पाच परशन तक भोजन चाहिए अभी हम लोग कोशिश करते हैं ताला अभगंदर भोजन थोड़ा क्रियेट कर दें तो हमें 2-3 परसन 4 पर पर देने के लिए 100 कैलोरी यूज होता है वह अगर 100 कैलोरी बाहर से इंट्रेक करता है तो उनको ज्यादा तो ग्रोथ होगा जिदने खाना खाया उद्री उसके सरीर में उर्जा से निकल गया तो उनके एक्ष्टा भोजन देंगे तो ऑस सरीर में उसको बायोमास में जाते हो मतलब फीडि नाइड नहीं देना चाहते हो तो आपको ग्रोथ मिले गा लेकिन उधना बड़िया घ्रोथ नहीं मिलेगा अगर वीदाउट करना जातो तो तो दस से पंदरा 10 से पंदरा पार्ट डेसीमेल आप छोड़ सकते हैं इससे क्या होगा उसको एफलेल प्र पर मांथ का जो मैंटेनेंस है उसके बाद प्लैंक्टोर रेज आपको पर करना ही पड़ेगा और दूजरी बात आप बिल्कुल प्लैनिंग करके आप स्टॉकिंग डेंसिटी करना आपके मानी की सब्सक्राइब करनी पाओगे इसके रिजन्क बठात हो बहुत असारे आदमी को देह जाता है बहुत जो से और फिस फार्मिंग तो कोद दो जाता है लेकिन वह स्टाइब होता है जिदेना प्रॉफित होना चाहिए वह प्रॉफित होता नहीं उसको फिर उसका मोराल डाउन हो जाता है मोराल डाउन होने के बाद वोई खुदी इनके ओपर इंटर्स खत्म हो जाता है और धीरे-दरे लॉस में इसलिए कृपया आप लोग नॉलेज को बढ़ाईए और प्रोपर अपना प्लैनिंग करें विदाउट प्लैनिंग करोगे तो कभ करण सुनना मझली मचली मरने का हजार कारण है अभी हमें देखना पड़येगा उस तलाब का मधश कितना है उसका बूलने से नहीं हो पाता है क्योंकि यह सब कुछ जरूर एक दूसर से सब को रिलेटेड है इसलिए क्रिपया इस चीज को आप लोग ध्यान में रखें जो जब भी आप मचली को छोड़ रहे हो तो आपके पास प्लाइनिंग होना चीमा इनको चार मैना छोड़ूंगा छे मै करके कजीन के पास कम मानी है आलो चाहता है मैं मचली फार्वीस फार्म को लॉंग डीरोशन के लिवी करू आस्व डीरोशन का पॉफिट भी मुझे मीले तो इनके भी कुछ मोडल है उनके बाद में डिसकर्शन करके विडियो से अच्छा बना दूँगा आज में में ली ब अगर 500 से उपर हो जाता है तब 22% फीड भी को अच्छा ग्रोध देगा लेकिन उससे पहले 22% करना ठीक नहीं है क्यूंकि हम लोग जिदना फीड प्रोटीन देते उनमें भी कुछ पार्संट है जो ऐसे ही ओस्ट हो जाता है तो इसलिए 24% प्रोटीन वाला फीड आप अपने अच्छा क्वालेट का फीड क्यार कर सकते हूं मैं खुद भी फाम में फीड उस करता हूं मैं मेली सोया मील ग्राउंड नट केक राइस ब्रेंड डी ओ और और उसके बाद क्या बोले मास्टर डवल केक इन्हीं क्यों वह बैस्सें में मैं करके देता हूं अभी से थोड़ा से मेरा स्टॉकिंग अभी जस्ट कुछ दिन पहले खतम हुआ फिर अभी देख कम हो जागा तो ज्यादा स्टॉक भी कर लूँगा इस सबसे उनको क्या मात्रा में करना चाहिए आप लोगों को आगर पता है तो ठीक है नहीं तो कॉमेंट करके बताना मैं फीड फीडियो बड़ी आसा बना दूंगा जिसे आप लोगों को पता होगा क्योंकि पता अब लोगों को खुदी करना पड़ेगा हर कि हमें जो बोल दोंगो यह चीज आपको मिलेगा इसलिए मैं दस चीज बोलूँगा लेकिन एक्वेशन करके कैलकुलेसन करके निकालना आव बात आता है हमें पॉंड में डेंसिट किस डेंसिट में छोड़ दिया अभी किस लेयार में क्या छोणना है उपर वाला लेयार में हमें 30% मचली उपर वाले लेयार में कौन सा मचली आता है उपर बले लेयार में आता है कादला भी घेड सिल्वर का इस टाप का मचली आता ह सबसे नीचे वाले में आ जाता है कॉमोन कार्फ काल ब्लाक काफ इस टाइब का मचली अमारा पास जो साइपिनर्स मचली है यह सब रहे जाता है यह आमूर कार्फ पूरे के पूरे नीचे वाला मचली है तो आप इनकी हिसाब से मचली को काउन करके डाली अभी तलाब के अंदर आप जो डालोगी उपर बले लेयर में अगर पूर पर सिल्वार भी जादा छोड़ दोगे तब भी मचली का ग्रोध नह लेता रहे तलाब के अंदर पूरा ऐक्सिजन के कर देता है ऑक्सिजन ईज्डविक को भी एक ट्रेस आता है और जो भोजन करते हैं भोजन के लिए काफी मात्रा में ऑक्सिजन के जोरू थे जो पार उनके पास नहीं मिलने के कारण बोजन आमारा one यह पंचता निहीं तो इसलिए वह बाइमाट को नबाट होने भाइमास को नबाट होने भी दिक्कत होता है इसलिए पोप आप अगर कतला या सिल्वार कब या बीड़ेट करोगे फिप्टी फिप्टी दुनों को करके डालोगे तो आपको आच्छा रजल्ड आगे ऐसा निमला प्र ज्यादा फिट बना दूँगा लेकिन अभी जो जीस चीज गले बनाए ओचीज बता रहा हूं अभी दूसरे कुछ मचली और भी होता है जो और भी बंदे पंगे सिस्ट में क्या हो सकता है पंगे से सब 50-70 किलो पार डेसी मिल माला 50 कुंटेल से 70 कुंटेल पार एकर आप ले सकते हो इनमे सकते हैं उसके बाद आगर आप बात करो अब लोग 70-80 किलो 90 किलो तक आप डेसी मिल आप माला प्ले सकते हैं तो हर चीज़ को बढ़ा जा सकते हैं अभी जितना एडवांस टेक्नोलोजिय आ रहे हैं इनमें एरिया से नहीं हमारा तलाब गो एक सेम तलाब गो बैस एक मेंस कर सकते हैं तो इसके लिए एरिया से बहुत जरूरी है आप लोग एरिया सब्सक्राइब कर सकते हो अगर अभी स्टार्टिंग फेस में आपकर कर रहे हो तो नॉर्मेली करिए जिदना जानकार बनते रहेंगे उतने आप बढ़िया अपना फिस फार्म को अच्छा सा ग्रो तो मेरे मेरे जो दिया हुए इंफर्मेसन अगर आप लोग को थोड़ा फाइदा पहुचा आता तो क्रीपया करके थोड़ा कॉमेंट करेंगे बताना लाइक करना शेयर करना मत भूलना अब जो नया बंदे मेरे वीडियो देख रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइ नमस्कार